स्वागत है फ्रेंड Ranchi Sandeep vlogs में। तो आज का टॉपिक काफ़ी स्पेशल होने वाला है गाइस। तो इससे पहले पिछला वीडियो मैंने rims के बारे में दिया, उसमें बहुत सारे लोगों ने मुझे प्यार दिखाया और बहुत ही अच्छा रिस्पांस मिला है, इसीलिए मैं दूसरा वीडियो लेकर आया हूं। आप लोग को पता ही होगा गाइस कि rims झारखंड का सबसे नंबर वन हॉस्पिटल में से आता है और यहाँ पे बहुत दूर दूर से लोग यहाँ पे अपना इलाज कराने के लिए आते हैं। तो अगर सबसे पहले अगर आपको सांप काटा हो, फांसी लगा हो, जहर खाया हो, एक्सीडेंट केस हो या कोई भी आपका इमरजेंसी इमीडिएटली इलाज के लिए आपको सबसे पहले ट्रामा सेंटर आना पड़ेगा। और देख सकते हैं ट्रामा सेंटर में इस तरह से शेड लगाया गया है जिसमें से परिजन लोग आराम से विश्राम कर सकते हैं। ये देख सकते हैं फ्रंट गेट है इमरजेंसी एनटीसी, जिसको हम लोग ट्रामा सेंटर कहते हैं। ये है टिकट काउंटर। अगर आप आते हैं तो इससे पहले आपको टिकट काउंटर में आपको टिकट कटा के जिसके इसके अंदर आपको जाना पड़ेगा। तो टिकट के लिए आपको आधार कार्ड अनिवार्य है और अपने साथ में आयुष्मान है तो वो भी लाएँ। और तो ये देख सकते हैं ये फ्रंट गेट है। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये है ब्रिज जो पुराना बिल्डिंग और नया बिल्डिंग को जोड़ने काम करती है, जिससे पेशेंट ऊपर ही से पुराना बिल्डिंग से नया बिल्डिंग की तरफ आ सकते हैं। rims के चारों ओर जगह जगह पे बोर्ड लगाया गया है और मैं आपको लेके जा रहा हूँ। ये देख सकते हैं, ये है, इसको बोलते हैं पुराना बिल्डिंग और ये पुराना बिल्डिंग है और ये है मेन गेट। तो चलिए सबसे पहले हम लोग देखते हैं टिकट काउंटर। इस टिकट काउंटर से हो के ही आपको डॉक्टर से मिलने की अनुमति मिलती है और इसका समय है साढ़े आठ से लेकर साढ़े चार बजे तक टिकट कटने का समय, लेकिन डॉक्टर से मिलने का समय नौ से लेकर पाँच बजे तक है। तो इसी बीच में आपको डॉक्टर ओपीडी कोई भी मिलेंगे, कोई भी डॉक्टर आपको ओपीडी टाइमिंग में ही मिलेंगे अगर ओपीडी दिखाना है तो। त्यौहार और छुट्टी के दिन में अक्सर ओपीडी बंद रहती है, ये ध्यान रहे। इस हॉस्पिटल में पढ़ाई भी की जाती है, एमबीबीएस की कोर्स की जाती है, जेएनएम की कोर्स की जाती है, एएनएम की कोर्स की जाती है, BSc nursing, x ray technician, lab technician और बाकी बात जितने भी मेडिकल क्षेत्र से जुड़ी हुई है सारा कुछ। चलिए हम लोग ओपीडी कॉम्प्लेक्स से बाहर मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये है आयुष्मान काउंटर। इस काउंटर में ही आपका कोई भी आयुष्मान का इलाज होता है तो इसी काउंटर में आपका रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है और रजिस्ट्रेशन करके ही आप इलाज करा सकते हैं। अगर आपका कोई जन्म प्रमाण पत्र बनाना हो, मृत्यु प्रमाण पत्र बनाना हो या एलआईसी से कोई भी चीज़ ऐसा मैटर हो, वो ये दो नंबर काउंटर और, और जो आयुष्मान काउंटर के अपोजिट में ही है, ये ग्राउंड फ्लोर में ही आपको देखने को मिलेगा। ये है सहायता केंद्र। यहाँ से अगर आपको कोई इन्फॉर्मेशन लेना है तो यहाँ से आपको, चलिए मैं आप लोग को हर एक विभाग में ले चलता हूँ। और ये है औषधि विभाग, जिसे इंग्लिश में मेडिसिन बोलते हैं। ये ग्राउंड फ्लोर पे स्थित है। तो लोग यहाँ पे सुबह से लेकर शाम तक यहाँ पे लाइन में लगे रहते हैं। और ये है शिशु विभाग, जो कि मेडिसिन विभाग के बगल में ही ग्राउंड फ्लोर पे ये स्थित है। तो चलिए मैं फर्स्ट फ्लोर में लेकर चलता हूँ। ये है स्किन डिपार्टमेंट, जहाँ पे गुप्त रोग भी यहाँ पे दिखाया जाता है, जो फर्स्ट फ्लोर में है। ये है ऑप्शन गायनी, जिसे स्त्री रोग चिकित्सक लोग देखते हैं और ये फर्स्ट फ्लोर पे है। अगर आपको लेबर पेन है, इमरजेंसी है, तो आपको चौथा तल्ला जाना पड़ेगा इसके लिए, जहाँ पे आपको स्त्री विभाग का जो इमरजेंसी है वहीं पे है। और आगे मैं लेकर चलता हूँ आपको न्यूरो सर्जरी, ये फर्स्ट फ्लोर में स्थित है न्यूरो सर्जरी, जहाँ का टाइमिंग आप देख सकते हैं। इस तरह से बोर्ड में सारा जगह आपको डिटेल लिखा गया है और इस तरह से आपको न्यूरो सर्जरी देखने में मिलेगा। ये है सर्जिकल ओपीडी, यहाँ पे सर्जरी और ऑर्थो डिपार्टमेंट दोनों है और आपको लेफ्ट साइड में ये सर्जरी दिखेंगे और राइट साइड में ऑर्थो दिखेंगे। तो चलिए मैं ये दिखाता हूँ। ये है आपका, ये देख सकते हैं इधर पे आपको सर्जरी डिपार्टमेंट मिलेगा लेफ्ट साइड में और राइट साइड में आपको ऑर्थो डिपार्टमेंट मिलेगा। और ये बगल में पीएमआर है जहाँ पे नस वगैरह का बीमारियों का इलाज किया जाता है। तो देख सकते हैं दोस्तों, ये है न्यूरोलॉजी ओपीडी और ये फर्स्ट फ्लोर पे ही स्थित है। तो जितने मैंने आपको दिखाया ये जितने भी डिपार्टमेंट है सभी फर्स्ट फ्लोर पे स्थित है। नेक्स्ट डिपार्टमेंट आपको मैं ईएनटी आई का विभाग जो भी है, आपको आँख कान गला का कोई भी समस्या हो तो वो ग्राउंड फ्लोर में आपको देखने को मिलेगा, जो बाथरूम के बगल में ही आपको ईएनटी ओपीडी देखने को मिलेगा। यहाँ पे आँख कान गला नाक कुछ में भी प्रॉब्लम है तो यहाँ आके आप इलाज करवा सकते हैं। तो इस तरह से यहाँ पे ओपीडी आपको देखने को मिलेगा। इनका भी टाइमिंग सेम है। आँख का भी ऑपरेशन, मोतियाबिंद का भी ऑपरेशन यहाँ पे किया जाता है। तो इस तरह से डॉक्टर का जितना भी लिस्ट है यहाँ पे इस तरह से लगा गया है और कौन कौन सा दिन कब कब बैठते हैं वो मैं उसका भी वीडियो मैं अलग से बना चुका हूँ, तो वो भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप, आप जाके देख सकते हैं। तो ये देख सकते हैं, ये है ब्लड कलेक्शन सेंटर। यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा ब्लड कलेक्शन सेंटर। यहाँ से ब्लड कलेक्ट किया जाता है। उसके बाद आ, कोई भी जांच हो यहाँ पे किया जाता है, जैसे कि एलएफटी हो, आरएफटी हो और यूरिन जांच हो या कोई भी जांच हो, यहाँ पे इसको जांच किया जाता है और इस तरह से ब्लड कलेक्ट करके फिर यहाँ पे सैंपल को दिया जाता है। तो चलिए आप लोग को नेक्स्ट जांच घर में लेके जाता हूँ। ये है आपका रेडियोलॉजी विभाग। यहाँ पे आपका सीटी स्कैन होता है, एक्सरे होता है, एमआरआई होता है और अल्ट्रासाउंड अल्ट्रासाउंड होता है। सारी यहाँ विभाग में इस तरह का जांच यहाँ पे की जाती है, जो कि फर्स्ट फ्लोर में स्थित है। एक्सरे विभाग और अल्ट्रासाउंड जितने भी है फर्स्ट फ्लोर में स्थित है और एक्सरे भी आपको फर्स्ट फ्लोर में ही देखने को मिलेगा। इस तरह का देख सकते हैं rims में हर एक डिपार्टमेंट का अलग अलग विभाग बनाया गया है, जो कि बहुत ही बड़ा एरिया में आपको देखने को मिलेगा। तो अगर आप rims में इलाज करा रहे हैं तो ये वीडियो जरूर आपके लिए महत्वपूर्ण और कामदायक होगा। तो देख सकते हैं इस तरह का आपको यहाँ पे व्यवस्था दी गई है। ए बी जी बी वी जी का जांच जो होता है फर्स्ट फ्लोर में 225 नंबर पे होता है। ये देख सकते हैं, ये इसी द्वार से ए बी जी की तरफ जाते हैं। और अगर आपको निःशुल्क दवा औषधि डॉक्टर से मिलने के बाद इस फार्मेसी काउंटर नंबर थ्री में, जो कि आयुष्मान काउंटर के बगल में है, वहाँ से आपको देखने को मिलेगा। चलिए मैं नेक्स्ट ले चलता हूं आपको ब्लड बैंक। यहाँ पे हर ग्रुप का आपको ब्लड मिलेगा, O positive, A positive, B positive, A A positive, जितने भी प्रकार का ब्लड है इस ब्लड बैंक में यहाँ पे मिलता है। तो देख सकते हैं ये rims का ब्लड बैंक एक्चुअली में ये ग्राउंड फ्लोर पे स्थित है। ब्लड बैंक की सेवाएं चौबीसों घंटा दी जाती है, जो कि यह ग्राउंड फ्लोर पे स्थित है। ये देख सकते हैं यहाँ पे सैंपल कलेक्ट किया जाता है और लोगों को बैठने के लिए इस तरह का व्यवस्था rims ने किया है। तो चलिए हम लोग आगे की ओर चलते हैं और देखते हैं कि किस तरह का जानकारी मैं आप लोग को दे पाता हूँ। तो ये देख सकते हैं ये इमरजेंसी गेट की तरफ जाता है यहाँ से आपको, और इस तरह का साफ़ सुथरा हमेशा लोग रहते हैं और करीब हज़ारों पेशेंट डेली यहाँ आना जाना करते हैं। और ये देख सकते हैं इसी द्वार से हम लोग ट्रामा सेंटर की तरफ चलते हैं और जो अंदर की ओर आपको एक ब्रिज मिलेगा और ब्रिज से पार होके आपको देखने को मिलेगा। ये है पेइंग वार्ड, ये rims का पेइंग वार्ड है, जहाँ पे आपको पेइंग वार्ड मतलब जो, जो होता है, जो कॉटेज होता है, जिसमें से आपको पर्सनल प्राइवेट रूम यहाँ पे मिलती है, जिसमें आपको पैसा पेमेंट करके आपको rims के द्वारा प्राइवेट आपको सेवा दी जाती है। तो ये देख सकते हैं ये पेइंग वार्ड है, जिसका चार्ज कुछ इस तरह से है, जहाँ पे आपको जाके पता करना पड़ेगा। और यहाँ पे आपको न्यू ट्रामा सेंटर में देख सकते हैं, यहाँ लैब भी है और सेंट्रल लैब भी है, एक्सरे भी डिपार्टमेंट है। और ये देख सकते हैं एबीजी रूम है जो 225 रूम नंबर है और ये फर्स्ट फ्लोर पे है। ये सिटी स्कैन यहाँ पे होता है, हमेशा एक्सीडेंट केस को सिटी स्कैन के इस तरह का बोर्ड लगाया गया है जिसमें से आपको कुछ प्रॉब्लम होती है इस पर कॉल कर सकते हैं। ये है देख सकते हैं ये rims परिसर का ये है ग्राउंड लेवल में मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ से लोग जाते हैं। और ये आपको बिल्डिंग जो दिख रहा है ये है कार्डियोलॉजिस्ट विभाग और इधर का पेइंग वार्ड है में, में दिखने को मिलेगा आपको। तो चलिए हम लोग चलते हैं कार्डियोलॉजी विभाग। इस कार्डियोलॉजी विभाग में हार्ट का संबंधित जितने भी बीमारियाँ हैं इस कार्डियोलॉजी विभाग में दिखा जाता है।
इसी डिपार्टमेंट में यूरोलॉजी विभाग मिलेंगे, नेफ्रोलॉजी मिलेंगे, मतलब किडनी संबंधित और पेशाब संबंधित इसी विभाग में मिलेंगे।
न्यू बिल्डिंग के नाम से जाना जाता है। तो ये कार्डियोलॉजिस्ट विभाग है जहां पे हार्ट का इलाज किया जाता है और इसी के अंदर आपको काउंटर देखने को मिलेगा जहां से आपको पर्ची कटवा के अंदर की तरफ जाना पड़ेगा आपको। ये देख सकते हैं ये एक काउंटर है और यहीं से आपको पर्ची कटा के जाना पड़ेगा। और मैं आपको आगे की तरफ लेके चलता हूँ तो इसी में पीडिया सर्जरी विभाग है जहाँ पे बच्चों का सर्जरी करने का ज़रूरत पड़े तो इसी विभाग से आपको मिलना पड़ेगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट तरफ चलते हैं। यहाँ पे कार्डियोलॉजी दिखता है और यह कार्डियोलॉजिस्ट बैठते हैं जहाँ पे इको होता है। ये देख सकते हैं ये इको, इको का रूम और उसके बाद ईसीजी भी इसी पे होता है। तो ये देख सकते हैं। चलिए हम लोग अब नेक्स्ट बिल्डिंग डेंटल की तरफ चलते हैं और जस्ट कार्डियोलॉजी के बगल में ही नीचे उतर के जाना पड़ता है। तो ये है डेंटल विभाग जहाँ पे दांत का इलाज किया जाता है। अगर आपको दांत की समस्याओं हो तो सेम सिचुएशन में आप यहाँ पे दांत का इलाज कर सकते हैं। और ये देख सकते हैं ये है डेंटल विभाग का, जहाँ पे आपको कभी भी आप आ सकते हैं और ये ओपीडी टाइमिंग में ही मिलेगा। और याद रखें कि आप त्यौहार और छुट्टी के दिन में ना आए। उसके बाद उसी के नीचे आपको जाना पड़ेगा तो आपको दिखने को मिलेगा ऑन्कोलॉजी विभाग जहाँ पे कैंसर का इलाज किया जाता है। तो यहाँ जितने भी कैंसर होते हैं वो यहाँ, यहाँ पे इलाज किया जाता है। तो गाइज वीडियो कैसा लगा प्लीज़ लाइक करके जरूर बताइएगा और कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। Thanks for watching guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।